हेलो बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने चैनल कक्षा गणित में। बच्चों हम लोग आज एक और नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे, आंशिक भिन्नों द्वारा समाकलन। एक्सरसाइज इसकी है 7.5। इससे पहले वाले वीडियो में हमने एक्सरसाइज 7.4 को एकदम कंप्लीट किया है, एक ही वीडियो में पूरी एक्सरसाइज है, थोड़ा बड़ा वीडियो है। यदि उसको अब तक आपने नहीं पढ़ा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, उसको प्रेस करके अवश्य पढ़ लें, जरूर पढ़ लें, ठीक है। चलो आज बात करते हैं आंशिक भिन्नों द्वारा हम समाकलन कैसे करेंगे। समाकलन की बात बाद में करते हैं। एक शब्द मिला हमें आंशिक भिन्न, ये क्या होता है, आंशिक भिन्न क्या होता है। बात अगर हम कुछ इस प्रकार से करें कि कोई आपका एक व्यंजक px है और एक दूसरा व्यंजक ये आपका qx है, एक व्यंजक px है, दूसरा व्यंजक qx है, तो एक और शर्त इसमें यहां पर है, जबकि जो qx की घात है, qx की घात वो आपकी छोटी होनी, वो आपकी बड़ी होनी चाहिए। मतलब सीधी बात यह है कि qx का जो घात है वो बड़ा होना चाहिए px की घात से, ऐसे समझो, ठीक। ये इसका घात ये बड़ा है, ऊपर वाला घात छोटा है, तो इसको हम क्या करेंगे, आंशिक भिन्नों में पहले इसको हम डिवाइड करेंगे। आंशिक भिन्न में कैसे डिवाइड करते हैं, देखो मेरी बात पहले बहुत ध्यान से समझना। तीन प्रकार के यहां पर आपको क्वेश्चन मिलेंगे। कितने प्रकार के? तीन प्रकार के। जब ये जो qx व्यंजक, ये qx जो आपका आ, फलन लिखा हुआ है, ये qx फलन को अगर हम गुणनखंड करें तो ये qx एक घात का एक घात, या इसको हम एक घात कहें या रैखिक कहें, रैखिक गुणनखंड है, रैखिक गुणनखंड हो। ये आपके इसके qx के कैसे गुणनखंड हो, रैखिक गुणनखंड हो, मतलब एक घाती गुणनखंड हो, तो आप इसको आंशिक भिन्न में किस प्रकार बदलेंगे। देखो ध्यान दें, ये लिखा है आपका px और ये आपका लिखा है qx। इसको अगर इसके गुणनखंड करें और ये गुणनखंड कुछ इस प्रकार से आ जाए, देखो ध्यान दें, इसके गुणनखंड करें तो इस प्रकार से अगर ये आ जाए कि x minus a one, x minus a two, मान के थोड़ी देर के लिए चलो कि इसके गुणनखंड ये है, ठीक। तब इसको आंशिक भिन्न में बदलने का तरीका आपका होगा, एक कोई अचर पद लें और नीचे वाला एक आपको गुणनखंड लिखना है, फिर इस प्लस का निशान लगाना है और एक दूसरा कोई अचर पद, अचर लेना है, उसको हम b लिख लेते हैं और ये दूसरा गुणनखंड लिख लें x minus ए टू, ये।
अब यहां से हमें इस इक्वेशन से, इस इक्वेशन से हमें हल करके a और b की वैल्यू ज्ञात करनी है, a और b की वैल्यू ज्ञात करनी है। जो भी a और b की वैल्यू आ जाएगी तो a की वैल्यू यहां और b की वैल्यू यहां रखने से इस व्यंजक का ये आंशिक भिन्नों में तोड़ना कहलाता है। ये आपकी आंशिक भिन्न बन गई। अब इसका हमें क्या करना है, समाकलन इसका करना है और समाकलन इसका करना है। पूरी प्रोसेस सवाल से क्लियर होगी, कतई किसी प्रकार की चिंता ना करें। तो दूसरे टाइप का आपका देखो इस प्रकार से समझो, जब जब qx एक रैखिक रैखिक गुणनखंड हो, qx के गुणनखंड कैसे हो, qx एक रैखिक गुणनखंड, qx के गुणनखंड ऐसे लिख दें, qx के गुणनखंड, qx के गुणनखंड, qx के गुणनखंड रैखिक गुणनखंड हो, रैखिक गुणनखंड हो तथा उनकी पुनरावृत्ति की जा सके, उनकी पुनरावृत्ति, उनकी पुनरावृत्ति होती हो, उनकी पुनरावृत्ति होती हो, मतलब जो रैखिक गुणनखंड उनकी पुनरावृत्ति होती हो। जैसे देखो यहां समझो, अगर जैसे ये लिखा है px और अपॉन में qx, अगर इसका हम गुणनखंड करें तो ये इस प्रकार से मिल जाए कि px अपॉन इसके गुणनखंड करें तो ये x माइनस ए वन मिले, दूसरा भी आपको x माइनस ए वन मिले, मतलब x माइनस ए वन का क्या बन जाए, स्क्वायर बन जाए, ठीक है। और एक तीसरा और गुणनखंड मान लेते हैं x माइनस ए टू मान लेते हैं। मान लो कि ये qx के गुणनखंड कुछ इस प्रकार से हो कि एक रैखिक तो हो लेकिन किसी गुणनखंड की पुनरावृत्ति भी की जा सकती हो, जैसे इसकी पुनरावृत्ति हमने दो बार करी है, है ना, या इसकी भी पुनरावृत्ति करी जा सकती है। तो अगर इस प्रकार का हो तो आपको क्या करना है, तो आंशिक भिन्न में कैसे बदलना है, देखो ध्यान दें, a बटे में x माइनस ए वन लिखना है, a बटे में x माइनस, जैसे इसमें किया था वैसे ही, लेकिन प्लस का निशान लगा के b अपॉन में x माइनस ए वन का होल स्क्वायर लिख दो, एक बार एक पावर, एक बार दो पावर, ठीक है। और ये तीसरा गुणनखंड फिर वही उसी प्रकार से एक तीसरा गुणांक गुणा c ले लो, तीसरा अचर कोई c लें, तो आपको यहां लिखना है c अपॉन में x माइनस ए टू। यहां पर अब हमें हल करके ए बी सी के मान ज्ञात करके और यहां पर आपको लिख देना है, तो ये आपको आंशिक भिन्न के रूप में ये टूट जाएगा। ये वाला व्यंजक कैसे टूट जाएगा, आंशिक भिन्नों के रूप में टूट जाएगा। फिर इसके हम अलग अलग सबके समाकलन करेंगे और इसका हमें समाकलन मिल जाएगा, ठीक है, इतनी बात। तो ऐसा भी प्रश्न आपको मिल सकता है अथवा इस प्रकार से भी प्रश्न आपको मिल सकता है। देखो तीसरे प्रकार का प्रश्न, तीन प्रकार के केवल प्रश्न मिलेंगे, तीन प्रकार।
एक कोई इस प्रकार का प्रश्न हो सकता है कि p x upon x minus a one x minus a two, तो आपको क्या करना है, देखो कोई गुणनखंड यहां रिपीट नहीं किया गया है, आपको एक गुणनखंड x माइनस ए वन है, दूसरा गुणनखंड x माइनस ए टू है, तो आपको एक कोई अचर पद के साथ में पहला गुणनखंड लिखना है, प्लस का निशान लगाना है, हर एक में एक ही प्रोसेस है, प्लस का निशान लगाना है और एक दूसरा कोई अचर लेने के बाद दूसरा गुणनखंड बटे में लिखना है, और बस ए और बी के मान ज्ञात करना। अभी हम बताएंगे आपको प्रश्न में कैसे कैसे ए और बी के मान ज्ञात करेंगे। इसके बाद दूसरे टाइप का कोई सवाल ऐसे भी हो सकता है कि ये आपका px अपॉन में इसके qx की जब गुणनखंड करें तो x minus a one x minus a one मान लो दो बार आ गया, तो x माइनस ए वन का स्क्वायर हो जाएगा, मतलब इसकी पुनरावृत्ति हो रही है, और इंटू में दूसरा गुणनखंड मान लो x माइनस ए टू आ रहा है। तो यदि ऐसा आता है, इस प्रकार का कोई प्रश्न मिलता है, इसको हमें आंशिक भिन्न में बदलना है, तो आपको क्या करना है, a बटे एक बार x माइनस ए वन लिख दो, प्लस एक दूसरा अचर पद b लो, दूसरा अचर कोई b, और अपॉन में क्या लिखना है, x माइनस ए वन का स्क्वायर लिखना है, मतलब एक बार एक पावर एक बार दो पावर, और प्लस एक ये अब तीसरा गुणनखंड है और उसको हमें c बटे में लिखना है x माइनस ए टू। ठीक, तो ये दो टाइप के प्रश्न आपके हो गए। एक तीसरे टाइप का और प्रश्न हो सकता है, वो देखो कैसे, जब qx के गुणनखंड के गुणनखंड द्वैघाती गुणनखंड हो, कैसे हो, दो घाती गुणनखंड हो, अगर द्वैघाती गुणनखंड हो तब देखो ध्यान दें, और द्वैघाती गुणनखंड को एक घात में कन्वर्ट ना कर सकें, ऐसी भी शर्त है। जैसे दो घाती गुणनखंड तो आपका एक्स स्क्वायर माइनस ए, ये भी दो घाती गुणनखंड है, लेकिन इसको तो हम लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, x plus under root a और दूसरे ब्रैकेट में x minus under root a, तो इसका हम क्या है, ये तो रैखिक गुणनखंड हम बना सकते हैं। तो ऐसा कोई द्वैघाती गुणनखंड मिल जाए कि जिसके जिसको हम एक घाती मतलब रैखिक गुणनखंडों में ना बदल सकें, तब उसके लिए क्या करेंगे, देखो qx के गुणनखंड द्वैघाती गुणनखंड हो तथा इसे रैखिक गुणनखंड में न बदला जा सके, रैखिक गुणनखंड में न बदला जा सके, तब देखो क्या करना है, कैसे करोगे, तब इसको आंशिक भिन्न में कैसे बदलोगे। मान लेते हैं कि ये आपका है px और अपॉन में ये है क्यू एक्स, और जो क्यू एक्स के गुणनखंड हैं वो कुछ इस प्रकार से हैं। मान लेते हैं कि x माइनस ए वन एक गुणनखंड आपका ये है और एक दूसरा गुणनखंड है वो इस प्रकार से है कि x square minus a two, यहां ऐसे लिख सकते हो या यहां प्लस का निशान लगा दो, ठीक। अब देखो इसको हम रैखिक गुणनखंड में नहीं बदल सकते। अब इस प्रकार का अगर हमें प्रश्न मिलता है तो क्या करोगे? देखो ये द्विघाती गुणनखंड है, इसमें एक घाती गुणनखंड है, मतलब रैखिक गुणनखंड भी है और द्विघाती गुणनखंड भी है। तो इसको आंशिक भिन्न में कैसे बदलोगे? देखो ध्यान दें, अगर रैखिक गुणनखंड होता है तो आपको पता है एक अचर के साथ में एक गुणनखंड यही ज्यों का त्यों लिखते हैं, ये वाला तो ज्यों का त्यों। लेकिन शर्त याद रखिए कि अगर द्विघाती गुणनखंड को बदलना है, दो घाती गुणनखंड को, तो आपको दो अचरों को एक साथ लेना पड़ेगा, मतलब बी एक्स प्लस सी लिखना पड़ेगा, इतना याद रखिए। अगर दो घाती गुणनखंड है ये तो आपको क्या लिखना है ऊपर, बी एक्स प्लस सी लिखना है और अपॉन में लिखना है x square plus a two, इतना लिखना है। अब देखो यहां पर हम क्या करेंगे, ए की वैल्यू, बी की वैल्यू, सी की वैल्यू ज्ञात करेंगे और बस ए की वैल्यू यहां, बी की वैल्यू यहां और सी की वैल्यू यहां रखने के बाद फिर समाकलन कर देंगे, ठीक है। अब केवल एक प्रश्न उठता है कि हम ये ए बी सी के मान कैसे ज्ञात करें। बिल्कुल एकदम आसान तरीका है, हम आपको क्वेश्चन स्टार्ट करवाएं उसमें आपको बिल्कुल एकदम से समझ में आएगी, सारी बात समझ में आएगी। केवल इतना याद रखिए कि अगर आपको प्रश्न ऐसा मिलता है तो आंशिक भिन्न में आपको ऐसे तोड़ना है, यदि प्रश्न आपको ऐसा मिलता है तो आप आंशिक भिन्न को इस प्रकार से तोड़ सकते हो। एबीसी की मान निकालना है अभी हम सिखाएंगे, आप कतई चिंता न करें। यदि आपको ये रैख ये आपका प्रश्न आपको इस रूप का मिलता है तो इसको आंशिक रूप आंशिक भिन्न में हम इस प्रकार देखो बदल सकते हैं, आंशिक भिन्न में हम इस प्रकार बदल सकते हैं, ठीक है। तो यही टाइप के बस तीन टाइप के आपके इस एक्सरसाइज 7.5 में सारे क्वेश्चन, तीन टाइप के, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आप बिना किसी विलंब के हम स्टार्ट कर दें एक्सरसाइज 7.5। शायद इंतजार आपका होगा कि ए और बी हम कैसे ज्ञात करेंगे, बिल्कुल कतई घबराए ना। वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अब देखते हैं ये आपके एक्सरसाइज 7.5 के क्वेश्चन। देखो भाई एक्सरसाइज 7.5 क्या है, चलो इसको रब कर देते हैं। एक्सरसाइज 7.5 को देखो, चलो इसको रब कर लें। एक्सरसाइज 7.5 का पहला क्वेश्चन देखो, देखिए पहला प्रश्न जो है उसमें यहां पर प्रश्न एक से इक्कीस तक दिए गए हैं। 21 प्रश्नों को सबको क्या करना है, परिमेय फलनों का हमें समाकलन करना है। चलो देखो पहला प्रश्न ये है आपके पास और इसका समाकलन करना है x अपॉन में x प्लस वन इंटू में x प्लस टू। देखिए ध्यान से समझो भाई, क्या हमने बताया आपको कि ऊपर देखो ध्यान दें, अंश बटे हर के रूप में हर प्रश्न आपका लिखा मिलेगा। एक ऊपर कोई फलन होगा, इसको हमने px लिखा था, ये ऊपर वाला एक फलन है, नीचे वाले फलन को हमने qx लिखा था। तो हर प्रश्न आपका जो भी मिलेगा वो px अपॉन qx के फॉर्म में मिलेगा। अब हमें क्या करना है, ऊपर से कुछ नहीं देखना, ऊपर नहीं देखना है, नीचे जो हर में आपका फलन लिखा हुआ है इसको हमें देखना है कि इसके गुणनखंड रैखिक गुणनखंड हैं या द्विघाती गुणनखंड हैं या स्क्वायर या क्यूब वाले गुणनखंड हैं, मतलब होल स्क्वायर या होल क्यूब भी हो सकता है। हमने बताया कि कोई गुणनखंड अगर बार बार आ रहा है, दो बार आया तो होल स्क्वायर होगा, तीन बार आया तो होल क्यूब होगा। तो ये तीन में से किस टाइप का आपका ये प्रश्न है। आपको यहां पर सीधी बात दिख रही है कि ये भी रैखिक गुणनखंड है और ये भी रैखिक गुणनखंड है। तो चलो इसको पहले आंशिक भिन्न में बनाएंगे। कैसे बनाएंगे, देखो x upon x plus one into में x प्लस टू, इस प्रकार लिख दो। ठीक, अब हमने बताया कि ऊपर नहीं देखना है कुछ भी, बल्कि हमें क्या करना है, a एक कोई एक कोई अचर पद a लेना है, अचर कोई एक लेना है a, ठीक है। और अपॉन में क्या करना है, पहला गुणनखंड लिखना है, प्लस फिर एक दूसरा कोई अचर गुणांक b लें और उस b के बटे में दूसरा गुणनखंड लिखना है x प्लस टू। अब समझो इसकी आंशिक भिन्न ये बन गई। केवल दिक्कत इस बात की है कि a और b के मान हमें पता होना चाहिए। कर लेते हैं पता, देखो कैसे करेंगे, ध्यान दें। अगर मान लेते हैं, चलो इसको एक स्टेप और आगे बढ़ाएं तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं x upon x plus one into में x प्लस टू। ध्यान से समझो भाई, यहां देखिए इसको अगर एलसीएम लें x प्लस वन इंटू में x प्लस टू, ये एलसीएम लें तो आपके पास ये हो जाएगा a इंटू में x प्लस टू प्लस में b इंटू में x प्लस वन। इतनी बात तो बिल्कुल ठीक है। अब देखिए यहां से इसको आप कैंसिल कर सकते हो, कर सकते कि नहीं? तो अब क्या बचेगा, अब जो बचेगा उसको ध्यान से समझो, ये बचेगा x बराबर a into x plus two plus b into x plus one. एक देखो बढ़िया सा इक्वेशन बन के यहां पर तैयार हो गया। इतने स्टेप करने के बाद जो इक्वेशन बनेगा उसको हम नंबर एक डालें। हर प्रश्न की बात है, एक ही तरीके से सारे प्रश्नों को हम हल करें। अब वास्तव में हमें चाहिए क्या कि ए और बी के मान चाहिए, असली बात तो ये है।
A और b के मान मिल जाएंगे। अगर a का मान हमें ज्ञात करना है तो a के जो बटे में हमने संख्या लिखी है उसको आप जीरो लिख दो। क्या लिख दो, देखो ध्यान दें, a के मान के लिए यहां लिख दें, a मान के लिए फॉर a आपको यहां x प्लस वन को जीरो लिखना है, तब x की वैल्यू देखो कितनी आ जाएगी, माइनस वन प्लस एक इधर ले जाओगे माइनस एक, और ये कहां लिख दो, समीकरण एक में लिख दो। समीकरण एक में रखने पर जैसे ही हम x का मान माइनस एक इस समीकरण में लिखेंगे तो a की वैल्यू अपने आप आ जाएगी, अपने आप। देखो ध्यान दें, x के जगह पे हम लिख दें माइनस एक, बराबर का निशान लगा दें, a अपना ज्यों का त्यों लिख दें, x का मान लिखेंगे माइनस एक प्लस दो आपका ज्यों का त्यों, माइनस एक प्लस दो, x का, का मान कितना है माइनस एक हमने लिख दिया, प्लस दो ज्यों का त्यों, फिर प्लस का निशान लगा दो, b लिख दो, और x का मान माइनस एक और ये प्लस एक, ये अपने आप जीरो हो जाएगा। देखो हर प्रश्न की बात है, अगर यहां पर एक ही वैल्यू हम निकालना चाहेंगे तो आगे वाले जो भी गुणांक होंगे वो शून्य हो जाएंगे, केवल एक ही मान आएगा, एक ये बचेगा, बाकी ये वाला बी वाला जीरो हो जाएगा। देखो माइनस एक प्लस एक ये जीरो हो जाएगा। तो यहां देखो माइनस एक बराबर दो में से एक घटेगा एक बचेगा, मतलब ए बचेगा। कुल मिला के हम ये कहेंगे कि ए की वैल्यू हमें माइनस एक मिल गई। इतना बताओ कोई समस्या, ए बराबर माइनस एक मिल गया। अब अब हमें बी की वैल्यू ज्ञात करनी है, तो बी के जो बटे में लिखा है ना ये, इसको जीरो लिख दो। यहां लिख दें फॉर बी, क्या लिख दें बी, बी के लिए क्या करना है, बी के जो बटे में लिखा है उसको जीरो लिख दो। बी के बटे में क्या लिखा है एक्स प्लस टू, तो एक्स प्लस टू को जीरो लिख दो। तो यहां से बताओ अब एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, माइनस टू आएगी कि नहीं, और कहां लिख दें ये समीकरण एक। अगर हम समीकरण एक में अब x का मान माइनस टू लिख दें तो अब b का मान मिल जाएगा। देखो पक्की बात समझो बात, ये आपको x का मान कितना लिखना है, माइनस दो लिखना है, बराबर का निशान लगा दें, a अपना ज्यों का त्यों और माइनस दो, x का मान कितना लिखोगे माइनस दो प्लस दो, देखो ये तो जीरो हो गया। हमने बताया जिसकी वैल्यू हम ज्ञात करेंगे बस वही बचेगा, बाकी जीरो हो जाएंगे। तो a ये देखो जीरो हो गया, प्लस का निशान लगा दो, b लिख दें और x का मान लिख दें माइनस का दो प्लस का एक, ठीक है। यहां देखिए माइनस का दो बराबर का निशान, ये तो जीरो ही हो गया, और प्लस में ये देखो माइनस का एक हो जाएगा, कितना होगा माइनस एक इंटू बी, माइनस माइनस दोनों साइड कैंसिल कर दें तो b बराबर कितना हो जाएगा, b बराबर दो हो जाएगा। अब बताओ भाई b की वैल्यू दो है, a की वैल्यू माइनस एक है, a और b दोनों की वैल्यू हमें पता चल गई। अब हम क्या करेंगे, अब तो बड़ी आसान सी बात है, आंशिक भिन्न समझो बदल गई। कैसे, देखो x अपॉन x प्लस एक into x plus दो, ये आपका प्रश्न था। और इसको हमने आंशिक भिन्न में के रूप में जब लिखा था तो लिखा था a बटे में x plus one और प्लस में b बटे में x plus two, यही तो लिखा था। अब इसमें देखो a की वैल्यू हमने निकाली है वो माइनस एक है, तो यहां लिख दें माइनस एक बटे में x plus one plus ये देखो b की वैल्यू बता दो, b की वैल्यू है दो और दो बटे में लिख दें x plus दो। ये देखो आंशिक भिन्न में आपका प्रश्न बदल गया। जो भी आपके ये परिमेय व्यंजक दिए गए थे ये परिमेय व्यंजक आपका आंशिक भिन्नों में बदल गया। अब हमें करना क्या था, इस परिमेय व्यंजक का हमें समाकलन करना था, x into d x upon x plus one into x plus two, यही तो हमें निकालना था। तो यहां देखो समाकलन का निशान लगा दो और माइनस में एक बटे x plus one plus दो बटे में x plus दो इंटू डी एक्स। अब बताओ भाई किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं ना, बस इसका समाकलन अलग कर दें, इसका अलग करें और आपको आंसर मिल जाएगा एक बटे x plus one into d x plus दो बाहर निकाल लें तो एक बटे x plus दो इंटू डी एक्स। अब बता दो क्या करना है, इसका समाकलन आपको बहुत अच्छे से पता है, होता है log x plus one plus इसका भी समाकलन हमें पता है log x plus two होता है प्लस कांस्टेंट। बस ये समझो आंसर आ गया। अगर आप चाहो तो थोड़ा और आगे बढ़ाएं, माइनस में log x plus दो, सॉरी x plus one और प्लस ये देखो अगर log नियम की बात करें तो log के हिसाब से ये दो जो गुणा में लिखा है ये कहाँ घात में पहुंच जाएगा, पहुंच जाएगा कि नहीं। इसको हम लिख सकते हैं log x plus दो का होल स्क्वायर। देखिए ये फॉर्मूला होता है log m की पावर n बराबर ये n पहले आ जाता है, n log m इसको लिख सकते हैं कि नहीं। तो ये अगर n log m लिखा है तो ये n कहां पहुंच सकता है, घात पर, ये देखो ठीक है। इसी प्रकार से ये दो हमने हटा के घात पर लगा दिया प्लस कांस्टेंट। अब देखिए अब आपके पास फॉर्मूला है log m minus log n, minus में होता है तो बटे में आ जाता है, मतलब log m बटे n हो जाता है। log m की वैल्यू तो ये है x plus two का स्क्वायर और बटे में n की वैल्यू x plus one है। बस अब कांस्टेंट आपका ये बचा, ये आंसर। ठीक, इतना काम देखो यहां पर हमें हर प्रश्न में करना है, हर प्रश्न में एक ही प्रोसेस करनी है कि अगर एक घाती गुणनखंड होंगे तो हमें एक अचर के साथ में पहला गुणनखंड प्लस दूसरे अचर के साथ में दूसरा गुणनखंड लिख के और यहां तक हम ले आएंगे, इसको एक नंबर डालेंगे और फिर इसके बाद यदि ए की वैल्यू ज्ञात करेंगे तो इसको जीरो लिख दें। तो यहां से अगर हमने जीरो लिखा तो x का मान माइनस एक इस समीकरण में आप रख दें तो a का मान मिल जाएगा और इसको जीरो लिखोगे तो हमें b का मान मिल जाएगा। बस a और b के मान हमने जो यहां लिख के और इसको हमने समाकलन कर दिया, इतना काम करना, ठीक है। हर एक प्रश्न में एक ही बात। चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दूसरे पर।
चलो इसको रब कर दें, इसको हम रब कर दें और क्वेश्चन नंबर दूसरा देखो। क्वेश्चन नंबर दूसरा क्या है भाई, देखो यहां पर जो लिखा हुआ है दूसरा प्रश्न वो कुछ इस प्रकार से लिखा है, समाकलन करना है एक बटे एक्स स्क्वायर माइनस नौ। अब भाई देखने में तो ऐसा लग रहा है कि नीचे जो लिखा गुणनखंड है, जो नीचे आपका व्यंजक लिखा है वो दो घाती है, लेकिन दो घाती है जरूर, लेकिन एक शर्त भी तो हमने बताई थी कि इस द्विघाती गुणनखंड के गुणनखंड रैखिक ना हो सके, इसके तो हो जाएंगे। इसको हम ऐसे लिख सकते हैं x माइनस तीन और दूसरे ब्रैकेट में x plus तीन, इसके गुणनखंड कर सकते हैं, कर सकते कि नहीं? आपको ये तो पता होना चाहिए, पता है आपको, बहुत अच्छी बात है। अब हम क्या करेंगे, इसके आंशिक भिन्न में इसको बदल दें। देखो ध्यान दें, एक बटे एक्स माइनस तीन, एक बटे एक्स माइनस तीन इंटू एक्स प्लस तीन, इसको हम आंशिक भिन्न में कैसे बदलेंगे? वही तरीका हमने बताया कि ऊपर कुछ भी लिखा हो उससे हमें कोई लेना देना नहीं, केवल इतना लेना देना है कि नीचे की घात, इनका दोनों का गुणा करें तो एक्स स्क्वायर बन जाएगा, मतलब नीचे की घात बड़ी होनी चाहिए, ऊपर की घात छोटी होनी चाहिए, बस इतना मतलब है। तो यहां पर ऊपर की घात तो देखो x की पावर जीरो है, इसमें है ही नहीं ना, और नीचे एक्स स्क्वायर है, तो इसका मतलब ये ठीक है कि नीचे की घात अधिक है, ऊपर की घात कम है। तो अब आगे करना क्या होता है, हमें एक, एक कोई अचर के साथ में एक गुणनखंड नीचे वाला लें, प्लस फिर बी लिख दें और दूसरा गुणनखंड लिख दें, इतनी बात है। देखो जो हमने पहले में किया वही दूसरे में किया। अब आगे तो यहां इसको और आगे बढ़ाओ तो देखो इस प्रकार से x माइनस तीन और x plus तीन बराबर का निशान लगाओ, यहां एलसीएम आएगा x माइनस तीन इंटू एक्स प्लस तीन। चलो यहां से बनेगा कितना, a इंटू एक्स प्लस तीन प्लस में b इंटू एक्स माइनस तीन। चलो यहां इससे कैंसिल कर दो, ठीक है। चलो एक बराबर में ये क्या हो जाएगा, a इंटू में x प्लस थ्री प्लस में b इंटू में x माइनस थ्री, इस पर इक्वेशन नंबर एक डाल दो। अब क्या करते हैं, अगर a का मान ज्ञात करना है तो इसको जीरो लिखना है, b का मान ज्ञात करना है तो इसको जीरो लिखना है, ऐसे ही तो करते हैं। तो यहां लिख दें फॉर a, a के लिए क्या करोगे, x माइनस तीन को जीरो लिखोगे, मतलब x बराबर तीन कहां लिखना है, समीकरण एक में रख दें, समीकरण एक में रखने पर, ठीक है। तो ये तो आपके पास एक है, बराबर में a इंटू एक्स का मान हम लिखेंगे तीन प्लस का तीन लिख दें, देखो इसको भी तीन लिखना है, प्लस तीन तो है ही, प्लस का निशान लगा दो, b गुणे यहाँ तीन माइनस तीन, ये अपने आप हमने कहा जीरो हो जाएगा, ठीक है कि नहीं। तो तीन का तीन और तीन कितना हो गया, छह, छह का इधर भाग हो जाएगा, तो a बराबर एक बटे छह, देखो हमने निकाल लिया a का मान, a का मान निकाल लिया।
इसके बाद देखो b का मान कैसे निकालोगे, b का मान निकालने के लिए इसको जीरो लिख दें, तो यहां लिख दें फॉर b, b के लिए क्या करना है, x प्लस थ्री को जीरो लिखेंगे, मतलब x बराबर हम कितना लिखेंगे, माइनस तीन। कहाँ लिखेंगे, समीकरण एक में, समीकरण एक में हम x का मान माइनस तीन लिख देते हैं। देखो ध्यान दें, यहाँ एक आपका ज्यों का त्यों बराबर का निशान लगा दो, a आपका ज्यों का त्यों, x का मान लिखेंगे माइनस तीन और ये प्लस तीन हो जाएगा, देखो जीरो हो गया कि नहीं, प्लस केवल b का मान यहां निकलेगा, b इंटू एक्स का मान माइनस तीन और ये भी आपको माइनस तीन रखना है, ठीक। तो ये तो हो गया जीरो और ये हो गया माइनस का छह बी, तो यहां से आप देख सकते हो b की वैल्यू माइनस वन बाई सिक्स हो जाएगी। A का मान निकाल लिया, b का मान निकाल लिया। अब क्या करना है, अब आपको a और b के मान यहां रखना है, तो आंशिक भिन्न के रूप में आपका ये सवाल बन जाएगा। देखो एक बटे एक्स माइनस तीन और इंटू एक्स प्लस तीन को क्या लिखोगे, a अपॉन एक्स माइनस तीन plus b upon x plus तीन, यही तो था हमारा सवाल। अब a की वैल्यू हमने निकाली एक बटे छः, तो यहां लिख दें एक बटे छः इंटू एक्स माइनस तीन तो ठीक है, प्लस यहाँ b की वैल्यू बता दो कितनी लिखनी है, माइनस में लिखना है एक बटे छः और इंटू एक्स प्लस तीन। बताओ भाई इतनी बात ठीक है। अब इसका हम समाकलन कर दें, तो यहां लिख दें समाकलन ऑफ एक बटे एक्स माइनस तीन इंटू एक्स प्लस तीन इंटू डी एक्स बराबर, देखो एक बटे छह को हम समाकलन से बाहर कर लें और एक बटे एक्स माइनस तीन इंटू डी एक्स लिख दें, फिर यहाँ माइनस एक बटे छह ये भी समाकलन से बाहर कर लें, तो यहाँ बचेगा एक बटे एक्स प्लस तीन इंटू डी एक्स। अब बताओ भाई कोई समस्या हो तो यहाँ तक बिल्कुल ठीक है। तो एक बटे छह इंटू में इसका समाकलन तो पता ही है लॉग एक्स माइनस तीन होगा, माइनस एक बटे छह इसका समाकलन बता दो लॉग एक्स प्लस तीन हो जाएगा और प्लस एक कांस्टेंट लिख दो, हो गया काम। दोनों जगह से अगर आप चाहो तो वन बाई सिक्स कॉमन ले सकते हो, तो यहां पर हो जाएगा लॉग एक्स माइनस थ्री और माइनस में लॉग एक्स प्लस थ्री। अब बताओ एक बटे छह और log m minus log n बराबर कितना होता है, लॉग एम बटे एन, एक्स माइनस थ्री बटे में लिख दो x plus three plus constant, ठीक है। तो इस तरीके से ये देखो आंशिक भिन्न के रूप में हमने बदला और फिर इसका हमने समाकलन कर दिया, ठीक है। याद करिए पीछे कुछ पीछे की बातें अगर याद करो तो इसको बिल्कुल एक लाइन में जो विशिष्ट फलनों के हमने समाकलन बताए थे उसमें बिल्कुल एकदम देखो यहां पर इतनी जगह में ये आ जाएगा अगर उस फॉर्मूले से लगाओ।
हालांकि अगर एग्जाम में आपको प्रश्न में यह कहा जाए कि समाकलन करिए तो आप किसी भी मेथड से कर सकते हो, और यदि स्पेशली कह दिया जाए कि भैया आंशिक भिन्नों में तोड़ करके समाकलन करिए तो आपको यही सब कुछ करना पड़ेगा। तो इस सवाल को हम फिलहाल एक दूसरे मेथड से भी लगा सकते हैं कि एक बटे ये लिखा है एक्स स्क्वायर और माइनस नौ को हम लिख सकते हैं तीन का स्क्वायर इंटू डी एक्स। बताओ देखो इसका समाकलन हमने आपको डायरेक्ट लिखाया है एक बटे टू ए, ए की वैल्यू है तीन, एक बटे two a log x minus a, a की वैल्यू है तीन बटे में एक्स प्लस ए, ए की वैल्यू है तीन। देखो बताओ भाई एक लाइन में यही तो आंसर आया आपका, एक बटे में छह लॉग एक्स माइनस तीन बटे एक्स प्लस तीन, देखो और प्लस क्वेश्चन, ठीक है कि नहीं। तो अगर आपसे सीधा डायरेक्ट पूछा जाए कि इसका समाकलन करिए तो आप फॉर्मूले के तहत भी कर सकते हो, जो कि इससे पहले वाली एक्सरसाइज में हमने इसी विशिष्ट फलनों के समाकलन जो थे वो हमने आपको बताए थे, ठीक है। तो उस फॉर्मूले से करो तो अभी आपको देखो आंसर वही आएगा, ठीक है। और इसको हमने आंशिक भिन्नों में तोड़ने के बाद इसका हमने समाकलन किया, ठीक है बच्चों, नोट करो वही। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन, देखो तीसरा प्रश्न देखो, कर दें इसको अब हम, चलो फटाफट कर लिया करो भैया, क्वेश्चन नंबर तीन आ जाओ, क्वेश्चन नंबर तीन देखो, क्वेश्चन नंबर तीन क्या है, तीसरा प्रश्न क्या कहता है, समाकलन करना है तीन एक्स माइनस वन और अपॉन में है ये आपका एक्स माइनस एक इंटू में एक्स माइनस दो इंटू में एक्स माइनस तीन इंटू डी एक्स लिख दें, ये आपका है, इसको आई लिख दें। तो इसका भी देखो वही काम है। नीचे देखिए आपके रैखिक गुणनखंड हैं, कैसे गुणनखंड हैं, रैखिक गुणनखंड। तो इनको हमें आंशिक भिन्न में बदलना है, एकदम आसान तरीका आपको एकदम देखो थोड़ी जल्दी से काम करेंगे, जल्दी से करेंगे, आप भी एकदम अपना अलर्ट दिमाग रख के बैठे हैं भैया, है ना। क्या करना है देखो नीचे रैखिक गुणनखंड है, पहला एक गुणांक लें, बटे में लिख दें x minus एक, फिर एक दूसरा अचर गुणांक b लिख लें, इसमें बटे में x minus दो लिख दें, और इसी प्रकार c बटे में x minus तीन लिख दें। अब a की वैल्यू ज्ञात करने के लिए इसको हम जीरो लिखेंगे, a की वैल्यू ज्ञात हो जाएगी, इसको जीरो लिखेंगे b की वैल्यू ज्ञात हो जाएगी, इसको जीरो लिखेंगे तो c की वैल्यू ज्ञात हो जाएगी। इसको एक स्टेप और आगे इस प्रकार देखो बढ़ाओ, तीन एक्स माइनस एक बटे में x minus एक इंटू एक्स माइनस दो इंटू एक्स माइनस तीन। यहां देखिए एलसीएम आएगा x minus एक इंटू एक्स माइनस दो इंटू में एक्स माइनस तीन, ये देखो कैंसिल हो जाएगा, ये दोनों गुणनखंड बचेंगे, इसका ए के साथ गुणा करना है।
ठीक है, प्लस अब b लिख दो, ये कैंसिल हो जाएगा तो ये दोनों गुणनखंड बचेंगे, b के साथ गुणा हो जाएगा x minus वन इंटू में x minus थ्री लिख दो, और प्लस यहां पर देखो c इंटू ये कैंसिल हो जाएगा तो ये दोनों गुणनखंड बचेंगे, x minus एक इंटू एक्स माइनस दो लिख दो, तो ये देखो पूरा कैंसिल हो रहा है। आपके पास एक इक्वेशन बन जाएगा तीन एक्स माइनस एक बराबर a इंटू एक्स माइनस दो इंटू एक्स माइनस तीन प्लस में b इंटू एक्स माइनस एक इंटू एक्स माइनस तीन प्लस में c इंटू एक्स माइनस एक इंटू एक्स माइनस दो। देखिए ये समीकरण नंबर एक था, तो ठीक है। अब देखो ये पहला एक समीकरण जो बन गया, इसकी मदद से हमें क्या करना है, ए का मान, बी का मान, सी का मान निकालना है, फिर इसका समाकलन करना है, इसका अलग करना है, इसका अलग करना है, आंसर आ जाएगा, आ जाएगा। अगर हम ए का मान ज्ञात करना चाहें तो इसको जीरो लिखेंगे, यहां लिख दें फॉर ए, ए मान को ज्ञात करने के लिए x माइनस वन को जीरो लिख दो, मतलब x बराबर एक लिख दो। कहां लिख दें, समीकरण एक में, समीकरण एक में रखने पर। चलो यहां पर समीकरण एक जो ये है ना, इसमें x का मान एक लिख दो। देखो तीन x का मान एक माइनस एक, x की जगह एक लिखना है। यहां भी देखो वही काम, a इंटू एक्स का मान एक माइनस में दो, x का मान एक माइनस में तीन, बाकी देखो जीरो हो जाएंगे सब कुछ, b गुणे जीरो लिख दो, c गुणे जीरो लिख दो, अपने आप ये सब जीरो हो जाएंगे। कैसे, देखो ऐसे, x का मान एक लिखोगे, एक में से एक घटेगा जीरो, और जीरो का गुणा तो जीरो हो ही जाएगा। इसी प्रकार एक माइनस एक ये भी जीरो हो जाएगा, तो ये दोनों आपके b और c जीरो हो जाएंगे अपने आप। तो दो एकम तीन एकम तीन और एक घटा दो दो, तो ये हो गया a गुणे ये माइनस एक ये माइनस दो, तो माइनस माइनस प्लस दो एकम दो, दो से दो का भाग करोगे ए का मान एक आ जाएगा, ए बराबर एक। इतनी बात तो बिल्कुल एकदम समझ में आई होगी, ए बराबर एक हो गया। अब b का मान निकालो, तो b के मान निकालने के लिए x माइनस टू को जीरो लिख दो, तो यहां लिख दें फॉर b, x minus दो को जीरो लिख दो, तो x बराबर कितना हो जाएगा दो, और कहां लिखोगे समीकरण एक में, समीकरण एक में रखने पर। तो चलो यहां पर देखो तीन इंटू एक्स का मान दो लिख दें, माइनस में एक लिख दें, बराबर में एक गुणे जीरो लिख दो, b की वैल्यू सीधी निकलेगी समझो। यहां दो लिखोगे, दो माइनस दो जीरो हो जाएगा पूरा। यहां देखिए b, x का मान लिख दें दो माइनस में एक, x का मान लिख दें दो माइनस में तीन, और c गुणे जीरो लिख दें। यहां देखिए दो माइनस दो जीरो हो जाएगा कि नहीं, पक्की बात है। अब तीन दूनी छह में से एक घटा दो पांच बचेगा, बराबर का चिन्ह लगा दें, b आपका ये, और इधर लिख दें एक, दो में से एक घटाओगे एक, दो में से तीन घटाओगे माइनस एक, तो माइनस का b हो गया। अब b बराबर आपको यहां लिखना है b बराबर माइनस पांच, b बराबर माइनस पांच।
ए बराबर एक, बी बराबर माइनस। अब केवल सी के मान की हमें जरूरत है, केवल सी का मान देखो कैसे ज्ञात करोगे, सी के मान की जरूरत है। सी का मान ज्ञात करना है तो x माइनस तीन को जीरो लिख दो, तो यहां लिख दें फॉर सी, सी के लिए क्या करना है, x minus तीन को जीरो लिख दो और x बराबर यहां से तीन मिल जाएगा। और कहां लिखना है, समीकरण एक में रखने पर, एक में लिख दो भाई, तीन इंटू एक्स का मान तीन और माइनस का एक, देखो तीन एक्स का मान तीन माइनस में एक बराबर का निशान लगाओ, ए जीरो होगा बी जीरो होगा, केवल सी का गुणांक आपको यहां पर मिलेगा। देखो यहां बराबर का निशान लगाओ, ए गुणे जीरो लिखो प्लस बी गुणे जीरो लिखो प्लस सी गुणे सी गुणे एक्स का मान कितना लिखो तीन, तीन माइनस एक, फिर यहां पर तीन माइनस दो, ठीक, तीन का नौ में से एक घटाओ आठ, और ये c इंटू में ये दो हो जाएगा, ये एक हो जाएगा, दो का भाग कर दें, c का मान देखो आठ बटे दो मतलब चार। अब बताओ ए बी सी तीनों के मान निकल आए। अब हमें देखो इसका अगर आंशिक भिन्न में हल चाहिए तो कितना मिलेगा, ए का मान रख दें, बी का मान रख दें और सी का मान रख दें, ठीक। देखो हम ये प्रश्न ना उतारें, इसमें हमने आई बराबर तो लिखा ही लिया है, है ना, तो इसको हम आई बराबर लिख लेते हैं, आई बराबर इंटीग्रेशन, अभी इंटीग्रेशन की बात नहीं करें, आई बराबर देखो कितना मिल जाएगा, ए बटे में ए की वैल्यू है कितनी, ए की वैल्यू है एक, तो एक बटे में x माइनस एक लिख दें, प्लस बी, बी की वैल्यू बता दो पांच, ऋण पांच, तो यहां लिख दें ऋण के पांच और बटे में x माइनस दो प्लस सी की वैल्यू चार है, देखो लिख दें प्लस के चार बटे में x माइनस तीन, इतनी तो ठीक है। और ये आपको देखो क्या हमने कर दिया, इसके आंशिक भिन्न में बदल दिया। अब इसका समाकलन कर दो, तो चलो यहां समाकलन का निशान लगाएं, dx लिख दें, समाकलन का निशान लगाओ dx लिख दो, समाकलन का निशान लगाओ dx लिख दो, समझो काम खत्म। समाकलन कर दो, आंसर आ जाएगा। देखो कितना आपको यहां पर मिलेगा log x माइनस एक, चलो माइनस ये है पांच बाहर निकाल लो, इसको भी हम log में लिखेंगे log x माइनस दो प्लस चार बाहर निकाल लो, इसको हम लिख सकते हैं log x माइनस तीन और प्लस एक कांस्टेंट ये लिख दो, आंसर समझो यही है। अगर आप चाहो इसको हल, तो हल करने के लिए पांच कुछ भी ना लिखो, इतना ही लिखा रहे तो कोई समस्या वाली बात नहीं है। इस पर लॉग को अप्लाई करने का मतलब कुछ खास नहीं है कि हम लॉग के मेथड से हल करें, हम केवल इसका समाकलन कर रहे हैं, तो समाकलन हमें देखो इतना, ठीक है। चलो इसको नोट कर लो, क्वेश्चन नंबर है तीन। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर चार पर आते हैं। यहां पर देखो चौथा प्रश्न केवल और केवल हम हिंट करेंगे, थोड़ा सा हिंट करेंगे और आपको एकदम बात समझ में आएगी कि हमें क्या क्या करना है। देखिए क्वेश्चन नंबर पांच, सॉरी क्वेश्चन नंबर ये कौन सा था भाई, ये क्वेश्चन था तीसरा। और इसके बाद देखो चौथा प्रश्न लिखा है, उसमें तो आपको बिल्कुल सीधा दिख रहा है कि नीचे रैखिक गुणनखंड है, एक घाती गुणनखंड नीचे है चौथे प्रश्न में, तो आपको बिल्कुल यही करना है, ए बटे प्लस बी बटे में और प्लस सी बटे में, इसी प्रकार से करना है। पांचवें सवाल में हम गुणनखंड बना लेंगे नीचे हर में, और फिर इसके बाद में वही प्रोसेस अपनानी है। देखो पांचवा सवाल देखो, पांचवा देखो भाई, पांचवा प्रश्न है, देखो समाकलन करना है टू एक्स अपॉन में एक्स स्क्वायर प्लस में थ्री एक्स प्लस टू, इसका हमें समाकलन करना है। इसको हम आई बराबर लिख लें। चलो देखो ध्यान दें, इसको हमें क्या करना है, ध्यान से समझो। ये आपका सवाल इस प्रकार से आंशिक भिन्न में बदल जाएगा कि इसके हम रैखिक गुणनखंड पहले कर लें, त्रिपद लगा दें। देखो इसको यहां लिख के बता देते, एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स प्लस दो के पहले हम गुणनखंड कर दें। कैसे देखो करोगे, एक्स स्क्वायर प्लस में दो एक्स प्लस में एक एक्स प्लस में दो, इस मध्य वाले पद को दो पदों में बदल दिया, ठीक है। और यहां से देखो x कॉमन मिलेगा तो x प्लस टू और यहां से प्लस में एक तो x प्लस टू और ये आपका x प्लस टू और दूसरे ब्रैकेट में x प्लस वन। देखो इसके गुणनखंड हमने ये कर लिए, कौन कौन से, एक गुणनखंड x प्लस टू है, दूसरा गुणनखंड x प्लस एक है। अब बता दो भाई रैखिक गुणनखंड है या नहीं, आप बिल्कुल एकदम स्पष्ट कह सकते हो कि नीचे रैखिक गुणनखंड है। तो इसको हम आंशिक भिन्न में कैसे बदलेंगे, देखो एक काम तो और इसमें किया जा सकता है कि दो, ये दो लिखा है ना, दो हमारा अचर है, इसको समाकलन से बाहर कर दो, x into d x upon x plus two into x plus one इतना लिख दो। इसको आंशिक भिन्न में अगर बदलें तो देखो ध्यान दें, दो सॉरी x लिख दो सीधा, x और बटे में x प्लस दो x प्लस एक, इसको आंशिक भिन्न में बदलो तो क्या करोगे, a बटे में x प्लस दो और प्लस में b बटे में x प्लस वन लिखो। अब हम आपके लिए छोड़ेंगे क्योंकि यहाँ a का मान आप बड़े आराम से ज्ञात कर सकते हो, इसको जीरो लिखोगे a का मान ज्ञात हो जाएगा, इसको जीरो लिखोगे तो b का मान ज्ञात हो जाएगा। A और b के मान आप यहां रखोगे, देखो साथ में दो का मल्टीप्लाई है, उसको याद रखना है। तो यहां पर इसका जब समाकलन करोगे तो दो पहले लिखना है, फिर समाकलन का निशान लगाना है, ए की जो वैल्यू आए वो यहां लिखनी है और बटे में x प्लस दो इंटू डी एक्स रखना है, प्लस समाकलन का निशान लगा के b की वैल्यू लिखनी है और बटे में x plus one into d x. इस प्रकार से देखो इसका हल मिल जाएगा। इसको आप स्वयं खुद करोगे, ए की वैल्यू निकालो, b की वैल्यू निकालो, इसका समाकलन कर दो, इसका समाकलन, ठीक है, कर सकते हो। आगे देखिए, इतनी बड़ी नोट वही कर लो, हिंट्स नोट कर सकते हो, बाकी रब कर लें। चलो क्वेश्चन नंबर पांच के आगे आते हैं।
पांच के बाद देखो क्वेश्चन नंबर छठवां जो है उस पर थोड़ा यहां पर गौर करें, ये थोड़ा अलग है। क्या है देखो इसमें लिखा है वन माइनस एक्स स्क्वायर और अपॉन में एक्स इंटू ब्रैकेट में वन माइनस टू एक्स ऐसा लिखा हुआ है। अभी हमने थोड़ी देर पहले स्टार्टिंग में आपको ये बताया था कि जो पी एक्स है उसकी घात और क्यू एक्स की घात में कुछ एक संबंध होना चाहिए कि इसकी घात बड़ी होनी चाहिए और इसकी घात छोटी होनी चाहिए। अगर आप ध्यान से देखो तो इसका इसमें गुणा करोगे एक्स स्क्वायर मिल जाएगा, ऊपर भी एक्स स्क्वायर नीचे भी एक्स स्क्वायर, मतलब पी एक्स की घात और क्यू एक्स की घात समान है, यहाँ छोटी बड़ी नहीं है। तो यदि समान होती है तो एक बार भाग जाएगा, इसको पहले हमें भाग देना है फिर आंशिक भिन्न में बदलना है। चलो यहां देखो करके दिखाएंगे। इसको ऐसे लिख सकते हो one minus x square divided by x minus दो एक्स स्क्वायर, इस एक्स का यहां इस एक्स का यहां गुणा कर दें और फिर इसके बाद हम भाग करें, इसके बाद भाग करने के बाद आंशिक भिन्न में तोड़ेंगे। देखो वन माइनस एक्स स्क्वायर में भाग करना है, काय से भाग करना है, एक्स माइनस दो एक्स स्क्वायर से भाग करना है। अब बताओ कितनी बार भाग जाएगा, आपको यहां लिखना है भाग जाएगा एक बटे दो बार। कितने बार जाएगा, एक बटे दो बार, क्योंकि इसका इसमें गुणा करो ये संख्या आ जाए तब वही तो होता है। तो इसका इसमें गुणा करके देखो कितना आएगा, माइनस एक्स स्क्वायर, फिर इसका इसमें गुणा करो तो कितना आएगा, प्लस एक बटे दो एक्स आएगा। इतनी बात तो समझ में आ रही होगी। देखो माइनस का दो एक्स स्क्वायर गुणा करना है एक बटे दो से, दो से दो कैंसिल करो, माइनस एक्स स्क्वायर बचेगा कि नहीं, और फिर एक बटे दो का एक्स में गुणा तो एक बटे दो एक्स लिखोगे, ठीक है। अब यहां घटाओगे तो ये प्लस हो जाएगा, ये माइनस, ये दो को कैंसिल हो गया, तो माइनस एक बटे दो एक्स और प्लस एक, यहां माइनस एक बटे दो प्लस एक। अब देखिए आपके पास क्या हो गया, ये हो गया आई बराबर आई बराबर एक बटे दो प्लस यहां लिखना है माइनस एक बटे दो एक्स प्लस वन माइनस एक बटे दो x plus one divided by x into one minus two x. अब देखो यहां पर क्या करोगे, इसको एक बटे दो तो ये ठीक है, एक बटे दो इंटू डी एक्स लिख दो, प्लस का निशान लगाओ, समाकलन माइनस एक बटे दो एक्स प्लस में एक divided by x into one minus two x into d x. अब देखो यहां पर इसको आपको आंशिक भिन्न में बदलना है, तो यहां देखो एक स्टेप और आगे बढ़ाओ तो एक बटे दो हम बाहर निकालेंगे, इसका समाकलन x लिखेंगे, प्लस का निशान लगाओ और इसको I one लिख दो, ठीक। ये समझो इसका आंसर, I one का मान निकाल के यहां रखोगे तो आपका आंसर मिल जाएगा। I one है कितना, देखो यहां लिखो, जहां I one की वैल्यू कितनी है, I one की वैल्यू है, समाकलन का निशान लगाओ, माइनस एक बटे दो एक्स प्लस एक अपॉन में x इंटू में one minus two x into d x, ये आपकी I one की वैल्यू है। अब इसको देखो क्या करना है, आंशिक भिन्न में बदलना है, माइनस एक बटे दो एक्स प्लस वन और divided by x into one minus two x. अब देखो ये भी रैखिक गुणनखंड है, ये भी रैखिक गुणनखंड है। जब रैखिक गुणनखंड होते हैं तो हम क्या करते हैं, एक अचर पद लेते हैं, बटे में x लिखते हैं, प्लस दूसरा ये गुणांक अचर वाला b लें और बटे में लिख दें वन माइनस टू एक्स, इस प्रकार से देखो लिख दें। ठीक है, अब a और b की वैल्यू ज्ञात करने के लिए चलो एक स्टेप और आगे बढ़ाएंगे तो माइनस एक बटे दो एक्स प्लस वन बराबर क्या करोगे, इसका एलसीएम लोगे तो ये और ये तो कैंसिल हो जाएगा, इसका इसमें गुणा इसका इसमें गुणा, ऐसे याद कर लो। एक स्टेप और कम कर दिया हमने, देखो one minus two x plus b into x, ये आपका इक्वेशन नंबर एक है। अब यहां अगर x की वैल्यू ज्ञात करनी है तो आपको क्या करना है, ए की वैल्यू ज्ञात करने के लिए x बराबर जीरो लिख दो, इसको जीरो लिख दो। तो x बराबर जीरो कहां लिखोगे, समीकरण एक में, एक में रखने पर। देखो माइनस एक बटे दो एक्स का मान हम लिख दें जीरो प्लस में लिख दें एक बराबर ए गुणे में देखो वन माइनस टू एक्स का मान जीरो लिख दें प्लस बी गुणे एक्स का मान जीरो लिख दें। यहां देखिए ये तो पूरा जीरो हो जाएगा तो इधर तो बचेगा एक, और ये आपका जीरो हो जाएगा तो ए का एक में गुणा ए, ये तो जीरो ही है, तो कुल मिला के ए बराबर हमें एक मिल रहा है। ठीक है, अब बी की वैल्यू कैसे ज्ञात करोगे, अब इसको जीरो लिख दो, यहां लिख दें फॉर बी, बी के लिए क्या करना है, वन माइनस टू एक्स को जीरो लिखना है। तो इस प्रकार से x की वैल्यू यहां देखो एक बटे दो मिलेगी, कहां लिखना है, समीकरण एक में, समीकरण एक में रखने पर। तो यहां देखो लिख दो माइनस एक बटे दो, एक्स का भी मान एक बटे दो लिखना है, प्लस एक लिखना है, बराबर ए गुणे वन माइनस टू एक्स का मान लिख दो एक बटे दो प्लस बी गुणे एक्स का मान लिख दो एक बटे दो। यहां देखिए माइनस का एक बटे चार प्लस में एक बराबर ए गुणे, देखो ये तो कैंसिल हो जाएगा, एक में से एक घटेगा ये जीरो हो जाएगा, प्लस बी गुणे एक बटे दो लिख दो। अब बता दो बी की वैल्यू कितनी होगी, चलो इसको हल कर लें, चार एकम चार में एक घटाओगे तो तीन, ये हो जाएगा तीन बटे में चार बराबर बी बटे में दो, दो दूनी चार, तो यहां से देखो बी की वैल्यू हमें कितनी मिल गई, तीन बटे दो। ए और बी की वैल्यू तो ये मिल गई, ए की वैल्यू लिख दें, बी की वैल्यू लिख दें और समाकलन कर दें। तो अब यहां यहां पर देखिए इसको हम लिख लें I one, देखो I one था, आई नहीं है, आई तो ये है, I one बराबर हमने किसका कितना माना था, ये देखो I one है ये पूरा, इसको हमने कहां बदला था, इसमें बदल दिया था। तो I one बराबर हो जाएगा समाकलन, ए की वैल्यू बता दो एक, तो एक बटे x into d x plus b की वैल्यू कितनी है तीन बटे दो, तीन बटे दो समाकलन एक बटे one minus two x into d x लिख दो, इतनी ठीक है। अब बताओ भाई I one बराबर कितना हो जाएगा, इसको हम लॉग में लिखेंगे लॉग एक्स प्लस तीन बटे दो लिख दें, इसको लिखेंगे लॉग में, देखो यहां पर लिख दें log one minus two x. एक बात याद रखनी है कि यहां पर x के साथ में माइनस दो का गुणा है तो यहां पर माइनस दो का भाग जरूर कर दें, प्लस कांस्टेंट लिख दें, ठीक है। तो I one का मान हमारे पास हो जाएगा लॉग एक्स और ये माइनस का चार हो जाएगा, तीन बटे चार, माइनस में तीन बटे चार इंटू में log one minus two x और प्लस सी वन एक कांस्टेंट ये हो गया, ठीक है। अब आपको यहां पर यहां पर देखो I one का मान यहां रख दें, समीकरण एक में लिख दें I one का मान समीकरण एक में रखने पर, तो यहां पर एक में जब मान इसका रखोगे तो ये हो जाएगा आई बराबर एक बटे दो एक्स, ये तो पहले से है, प्लस I one और I one का ये मान लिख दें कितना, लॉग एक्स माइनस तीन बटे चार log one minus two x और प्लस कोई कांस्टेंट सी या सी वन जो भी आप लिखना चाहो कोई समस्या नहीं, ठीक है। ये आपका देखो आंसर है, ठीक है, कोई समस्या। अब आपको देखो यहां पर क्या नई बात मिली, यहां पर नई बात ये मिली कि अगर अंश और हर की दोनों की घातें समान हैं तो आपको भाग देना है, और या ऐसा भी कभी हो सकता है कि ऊपर अंश वाली घात बड़ी हो, हर वाली घात छोटी है, तो भी आपको भाग देना है, और भाग देने के बाद फिर वही प्रोसेस आंशिक भिन्न में बदलने वाली। पहले आप भाग दो, अगर घात समान है तो अभी भाग देना है, और घात ऊपर वाली बड़ी है नीचे वाली छोटी है तो अभी आपको भाग देना है, और भाग देने के बाद जब आगे बढ़ोगे तब उसको हम आंशिक भिन्न में बदलेंगे। इतनी बात ठीक है, चलो इसको नोट कर लो।